सहारा प्रणाम, मैं हूं UpendrraRai। हस्तक्षेप में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करा रहे हैं जो अपनी स्पष्टवादिता के लिए जाने जाते हैं, जो इस बात के लिए जाने जाते हैं कि जो उनके मन में आता है बहुत साफगोई से कैमरे के सामने बोल देते हैं, जिनका जीवन बेहद सीधा और सरल है। वे एक किसान परिवार से आते हैं। वो मोदी सरकार में केंद्रीय मंत्री भी हैं, पिछली सरकार में भी रहे और मोदी पार्ट टू में भी केंद्रीय मंत्री हैं और एनिमल हस्बेंड्री, डेयरी और फिशरीज विभाग के केंद्रीय मंत्री हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं गिरिराज सिंह जी की, जो बिहार प्रदेश से आते हैं और देश की प्रगति में उनका विभाग बहुत बढ़ चढ़ के योगदान दे रहा है। आज उन्हीं से कई तमाम मुद्दों पर बात करेंगे, लेकिन इस बातचीत को शुरू करने से पहले देख लेते हैं उनके सियासी सफ़र पर एक छोटी सी रिपोर्ट।
मोदी सरकार में पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन विभाग की जिम्मेदारी संभाल रहे कैबिनेट मंत्री गिरिराज सिंह बिहार के बेगूसराय से सांसद हैं। 2019 के आम चुनाव में जेएनयू छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष और सीपीआई नेता कन्हैया कुमार को चार लाख बाईस हजार वोट के बड़े अंतर से हराकर वो दूसरी बार लोकसभा पहुंचे। मोदी सरकार के पिछले कार्यकाल में उन्होंने सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय में बतौर राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार कामकाज संभाला। अपनी राजनीतिक यात्रा में सबसे पहले वो 2002 में बिहार विधान परिषद के सदस्य बने और 2014 तक विधान पार्षद रहे। इस दौरान नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में 2008 से 2010 तक सहकारिता मंत्री और फिर 2010 से 2013 तक पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री बने। 2014 के लोकसभा चुनाव में वो पहली बार बिहार के नवादा से सांसद चुने गए और 2017 में मोदी मंत्रिमंडल के विस्तार में पहली बार केंद्रीय मंत्री बने। गिरिराज सिंह की छवि हिंदुत्व की हिमायत करने वाले नेता की है। उन्होंने कई बार जनसंख्या नियंत्रण को लेकर पार्टी लाइन से हटकर बयान दिए हैं। उनका जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ बावन को बिहार के लखीसराय जिले के बड़हिया में एक साधारण परिवार में हुआ। बेगूसराय में शिक्षा दीक्षा के बाद 1985 में वो पटना चले गए, जहां उन्होंने बीजेपी युवा मोर्चा से जुड़कर सियासत की शुरुआत की। राजनीति और सरकार में रहते हुए उन्होंने ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए कई अभिनव प्रयोग भी किए। उनकी पहचान जन सरोकारों के लिए संघर्ष करने वाले नेता के रूप में है। बिहार सरकार में मंत्री रहते हुए उन्होंने नीचे मछली ऊपर बिजली का नारा दिया था। इस नारे के जरिए वो गांव में खुशहाली लाना चाहते थे। ब्यूरो रिपोर्ट, saharasamay।
गिरिराज सिंह जी, हस्तक्षेप में आपका स्वागत है।
चलिए, आप
सहारा न्यूज़ नेटवर्क की तरफ से भी आपका बहुत बहुत स्वागत है।
मैं आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने समय निकाला बात करने के लिए।
तमाम मुद्दों पर हम आज आपसे बातचीत जारी रखेंगे, लेकिन सबसे पहले एक सवाल हम देख लेते हैं कि अभिषेक मनु सिंघवी एक बिल लेके आ रहे हैं जनसंख्या नियंत्रण पे। आपका बड़ा प्रिय सब्जेक्ट रहा है और बहुत लंबे समय से आप इस पूरे मुद्दे पर बहुत बेबाकी से बोलते रहे हैं।
मैं 2008 से बिहार में मंत्री था, उस समय से इस विषय को उठाते रहा
जी।
और मैं इसके लिए कई जिलों में रैलियां भी करते रहा हूं। मैं मनु सिंघवी जी का प्रथम रीट्वीट किया, लेकिन इसमें और कड़ा बनाने की आवश्यकता है।
जी।
उन्होंने बहुत अच्छे डाला है, लेकिन अर्थ के साथ-साथ अगर वोटिंग राइट समाप्त कर दी जाए उन लोगों का जो इस कानून बने, तो इतना कड़ा कानून बने कि हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन सब पर लागू हो। जो ना माने उसकी वोटिंग राइट भी समाप्त कर दी जाए, कानूनी कार्रवाई भी हो, आर्थिक कार्रवाई भी।
तो बहुत स्पष्ट तरीके से आपने कहा कि वोटिंग राइट एक ऐसा अधिकार है जो अगर उसको प्रभावित किया जाता है तो निश्चित रूप से इसमें तमाम प्रतिबंध आएंगे और लोग बहुत शिद्दत से इसका पालन करेंगे। जनसंख्या भारत की बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। दुनिया के तमाम देश जो अपने जनसंख्या नियंत्रण को काबू में रखे हुए हैं, चीन जो है अब वहाँ पे दो बच्चों की जो पॉलिसी है बहुत सख्ती से वहाँ पालन करती है वहाँ की सरकार। आपको क्या लगता है कि हम इस निर्णय को जब लागू करने की कोशिश करते हैं, बीच में कोई ना कोई राजनीति आ जाती है और एक तबका है जो इसको लेकर के बहुत बड़ा मुद्दा बना देता है?
देखिए, भारत का दुर्भाग्य रहा कि हर विषय को लोगों ने वोट से जोड़ के देखा। अगर देश को जोड़ के दे, देखते तो आज ये दुर्दशा नहीं होती। चाहे कोई भी बिल हो, सीए का बिल हो, चाहे जो भी बिल आता है, अगर देश के नज़रिए से जब हम देखते हैं तो सभी चीज़ सकारात्मक दिखता है। आज आप देखें कि पॉपुलेशन कंट्रोल की बात जब भी होती है तो मुझे मीडिया भी कहते हैं कि आपको क्या फलाने वर्ग से आपको तकलीफ है। प्रधानमंत्री ने 15 अगस्त को जब लाल किले से कहा कि जिन्होंने कम बच्चा पैदा किया वो देश पर उपकार किया, कई लोगों ने बहस में कहा कि जो ज़्यादा बच्चे पैदा किए वो देश के दुश्मन हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, क्या 1978 में भारत का जीडीपी चाइना के जीडीपी से अधिक था?
और आज हम तुलना करें तो हमसे
चाइना बहुत आगे है। चाइना तेरह ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी है
आगे, हम जबकि 2.9 पर।
और 1986 में भी बता दूं आपको कि 1986 में भारत और चाइना वन ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी थे, दोनों बराबर थे। लेकिन 1986 के बाद चाइना आज कहाँ पहुंचा है? दुनिया की दूसरी बड़ी सबसे ताकतवर अर्थव्यवस्था है।
अब देखिए हम कहाँ हैं। हम चाइना एक मिनट में नौ बच्चे पैदा करते हैं, हम एक मिनट में ग्यारह बच्चे पैदा करते हैं।
जी।
दुनिया के पॉपुलेशन का मेरा मानना है कि अब मैं 20 प्रतिशत हो गया हूं और जमीन मेरे पास दो प्रतिशत है, पानी चार प्रतिशत है।
बिल्कुल।
और हमें थ्रेट किया है वर्ल्ड ने भी कि आने वाले दिनों में शुद्ध पानी नहीं मिलेगा। ज़्यादा नहीं, 2023 आते आते 10 आदमी में एक आदमी को शुद्ध पानी नहीं मिलेगा।
नहीं मिलेगा।
तो हम कम संसाधन में हम विकास की गति को नहीं ले जा पाएंगे। चाइना से सबक लेनी चाहिए। जब मैं ये बात कहता हूं तो लोग इसे पॉलिटिकल, सोशल और रिलीजन से जोड़ देते हैं। मेरा दुख इसी बात से।
बहुत सही बात कही आपने। आपके बारे में एक आरोप हमेशा लगता है कि आप मुसलमान विरोधी हैं, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, मैं मुसलमान विरोधी नहीं हूं और न हिंदू समर्थक हूं, क्योंकि वो बेचारे भी तो मेरे ही भाई हैं। डीएनए देखा जाए तो दोनों का डीएनए एक है, भले माने या ना माने।
न माने।
ये देश इसको कहता है, कोई यहाँ बाबर का संतान नहीं है और इसको कबूलना चाहिए। हमारे डीएनए में, उनके डीएनए में जब एक है तो सोच में अंतर क्यों है? सोच में अंतर आता है जब भारत में राम मंदिर का इशू आता था तो सोच में अंतर आता था। जो लोग कल तक राम का पता पूछते थे, आज सीएए में अपना पता देने में तकलीफ हो रही है। तकलीफ यहाँ होती है।
बहुत सही बात कही आपने। CAA को लेकर के मैंने भी तमाम शो किए अपने स्टूडियो में, तमाम पैनलिस्ट से मैंने पूछा तो किसी के पास ये जवाब नहीं था कि CAA तो नागरिकता देने के लिए लाया गया है। CAA को लेकर के आखिर आपके मन में क्या अंतर्विरोध है? तमाम मुस्लिम प्रतिनिधि भी थे, लेकिन लोगों को एक कहीं ना कहीं ये भय है कि जब तीन तलाक का बिल आया, राम मंदिर का इशू आया, धारा 370 और 35A Jammu Kashmir से जब हटी, तो मुस्लिम कम्युनिटी के मन में ये बात कहीं ना कहीं आ गई कि ये जितने बड़े बड़े डिसीजन हुए कहीं ना कहीं उनके खिलाफ हुए और उनको दौड़ा दिया गया है, इसलिए कहीं ना कहीं सीए को लेकर।
ये ये तो बहाना है साहब। तो राज्यसभा में जब कपिल सिब्बल ने इस चीज को कबूला कि सीए किसी की नागरिकता नहीं दी जाती, तो क्यों जा जा करके उस जुलूस को सकारात्मक भाव क्यों नहीं दिखाया?
बिल्कुल।
सलमान खुर्शीद जाके बच्चों से कह रहे थे आजादी, बोलो बच्चे, मैंने बच्चों से आजादी मंगवा रहे थे, भारत तेरे टुकड़े होंगे, ये कहाँ है? अब अंदाज मैं कर लूं कि यहाँ नहीं साहब मैं कोई बयान नहीं दूंगा क्योंकि ऊपर से कुछ ऐसा वज्रपात गिरने वाला है, अंदाज लगा लें। अंदाज से नहीं चलता है देश, देश चलता है व्यवहार और कानून से, जब समरसता से चलता है।
समरसता से चलता है, एक दूसरे के साथ कंधा से कंधा मिलाने से चलता है।
ये मुझे बोलना नहीं चाहिए, मैं बोलना भी नहीं चाहता हूं, अभी मैंने सोच लिया है। जिन लोगों ने सोच लिया है कि मुझे गाली ही देना है, और छोटे-छोटे बच्चे मोदी जी को गाली दे रहे हैं, अमित शाह जी को गाली दे रहे हैं, गजवाए हिंद की तरह बात कर रहे हैं, कह रहे हैं भारत तेरे टुकड़े होगा, ये सारी बातों में कहाँ समरसता दिखाई देता है, कहाँ राष्ट्रवाद दिखाई देता है?
राष्ट्रवाद पर बात की जाए, भारत में जब भी राष्ट्रवाद की बात होती है तो विपक्ष आरोप लगाता है कि क्या भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के लोग ही राष्ट्रवादी हैं, क्या हम लोग राष्ट्रवादी नहीं? हम लोग तो इसी आबो हवा में पैदा हुए, इसी देश में हम भी पले बढ़े, यही देश, इसी से शिक्षा ग्रहण की, तो राष्ट्रवाद का ठेका क्या इन्हीं दो माने भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के पास है?
देखिए, मैं जाना नहीं चाहता हूं, लेकिन आपने घिसेट कर मुझे इस चर्चा में ले आए हैं। क्या 1976 के पहले सेकुलरिज्म देश में नहीं था?
बिल्कुल था।
हमारे तो डीएनए में है सेकुलरिज्म, जो सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामय।
सर्वे संतु निरामय।
तो फिर ये 1976 में जो सेकुलरिज्म शब्द आया जिसकी चर्चा लोग करते हैं, ये क्या है? ये पॉलिटिकल सेकुलरिज्म है। अगर मन हमारे यहाँ तो वसुधैव कुटुंबकम है, वो सर्वे भवन्तु सुखिनः है, तो ये जानबूझ करके पॉलिटिकल सेकुलरिज्म की आड़ में भारत के डीएनए को तोड़ने की कोशिश है।
पॉलिटिकल सेकुलरिज्म की बात आप कर रहे हैं, धर्मनिरपेक्षता के बारे में मुझे लगता है जो कांग्रेस की राय है वही भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी की भी राय है। तो सेकुलरिज्म की परिभाषा में अंतर कहाँ आता है? मतलब चूंकि आपका एक सफ़र रहा है, इस पर आप बेबाकी से बोलते रहे हैं, उनके सेकुलरिज्म में संविधान एक ही है, देश एक ही है, इस सेकुलरिज्म की परिभाषा कैसे बदल जाती है?
<laughs> ये तो कांग्रेस के लोग बेहतर बताएंगे, विपक्ष के लोग बेहतर बताएंगे।
जी।
जिस राम जन्मभूमि के लिए उस समय के मुख्यमंत्री मुलायम सिंह जी ने गोलियां चला के हत्या कर दी, वो बेहतर बताएंगे। जिन्होंने कहा भी सेकुलरिज्म की परिभाषा, जिन्होंने पाकिस्तान, अटल जी जब करगिल युद्ध लड़ रहे थे, जब हम जीते तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को हर्जाना देना चाहिए। ये सेकुलरिज्म है, ये विपक्ष का सेकुलरिज्म है। मेरा अंतर यहाँ है।
बिल्कुल, जो जैसा है वैसा नहीं कहते, वहाँ जो ट्विस्ट ले आते हैं वो आपका मेन इशू है।
वो वोट से जोड़ते हैं और मैं देश से जोड़ता हूं, अंतर इतना ही है।
बहुत सही बात कही आपने, वोट से जोड़ते हैं और भारतीय जनता पार्टी आरएसएस के लोग देश से जोड़ते हैं। बहुत अच्छी बात कही आपने। चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं, ले रहे हैं एक बहुत छोटा सा ब्रेक, तुरंत लौटेंगे। हमारी चर्चा जारी है, एक बार सभी आपका फिर से स्वागत है। हम बात कर रहे थे सेकुलरिज्म की, लेकिन अब बात कर लेते हैं कम से कम देश के विकास में एनिमल हस्बेंड्री, डेयरी और फिशरीज जो डिपार्टमेंट है बहुत बड़ा योगदान कर रहा है। बहुत ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिला हुआ है इस सेक्टर से। अगर देखा जाए तमाम सेक्टरों से तुलना में तो जो भारत में श्वेत क्रांति हुई वो एक बहुत बड़ी क्रांति थी, और जो हमारी आत्मनिर्भरता बढ़ी और जिस तरीके से धीरे-धीरे देखा जाए तो दुग्ध उत्पादन में हम दुनिया के एक तरीके से सबसे बड़े राष्ट्र हैं। तो श्वेत क्रांति के बाद अब उस पूरी चीज़ को कैसे रोजगार से जोड़ के और बड़ा बनाने की दिशा में आप काम कर रहे हैं?
देखिए, ये सच है कि भारत में ग्रामीण अर्थव्यवस्था में श्वेत क्रांति का बहुत बड़ा योगदान है। देश में सीरियल क्रॉप जो सबसे ज़्यादा खेती होती है धान और गेहूं की, ये दोनों क्रॉप जोड़ेंगे, सत्रह अठारह का लें या अठारह उन्नीस का लें तो साढ़े चार लाख करोड़ का होता है। दो लाख पैंसठ हजार करोड़, एक लाख तिरपन हजार, ये सत्रह अठारह का था। लेकिन अगर दूध का देखेंगे तो उस समय सत्रह अठारह में छह लाख चौदह हजार का था, अभी सात लाख करोड़ का है।
सात लाख करोड़ रुपया देश की इकोनॉमी में दुग्ध व्यवसाय से योगदान आ रहा है,
जिसकी गति आठ प्रतिशत की दर से बढ़ रहा है।
रफ्तार से बढ़ रही है।
लेकिन हम थोड़ा एक्सपोर्ट में पीछे हैं।
जी।
उसके कारण है कि हमारे पास जो जानवर हैं इंडिजिनस, उस पर हमने काम नहीं किया। मैं इस पर कोई राजनीतिक भाषा नहीं कहना चाहता हूं, लेकिन आज़ादी के बाद शायद नेहरू जी का विजन अगर गांव के तरफ होता तो जो कदम मोदी सरकार ने 2014-15 में उठाया, राष्ट्रीय गोकुल मिशन ला करके अपने जानवरों का, इंडिजिनस कैटल का कंजर्व कर करके उनके ब्रीडिंग को बढ़ाने का।
बढ़ाने का।
देखिए ना, हमारा ही देश का जानवर, चाहे आंध्र का अंगोल हो, चाहे इधर गुजरात का गिर हो, साहिवाल हो, ये जब ब्राजील ले गया तो आज 50 से संतावन लीटर तक ले गया है।
ले गया,
हम 20 लीटर, 18 लीटर, 16 लीटर पर दम घुट रहे हैं। अब प्रधानमंत्री ने इसको लिया, शायद अगर नेहरू जी उस समय उनका जागरूक होते, उनका ध्यान नहीं रहा होगा, बेचारे इस रूरल बैकग्राउंड पर उनका नहीं ध्यान आया, कारण जो भी रहे।
जागरूक रहे वो नहीं सर।
आज प्रधानमंत्री ने टेक्नोलॉजी को इससे जोड़ा है।
एक और सवाल मैं ले रहा हूँ कि प्रधानमंत्री का नाम लिया आपने, प्रधानमंत्री का क्या विजन है एनिमल हस्बेंड्री को लेके, डेयरी को लेके और फिशरीज को लेकर के?
देखिए, मैं बता रहा हूं, दो कदम प्रधानमंत्री ने उठाया सरकार में आने के बाद।
जी
एक नीली क्रांति मछली के लिए और जेनेटिक अपलिफ्टमेंट, माने हमारी गायों का जेनेटिक अपलिफ्ट हो, जो हमारी 10 लीटर 15 लीटर है वो कैसे आगे बढ़े, उसके लिए हमने टेक्नोलॉजी का सहारा लिया।
जी, आगे बढ़े
दो टेक्नोलॉजी, और केवल सोचा नहीं, एक लिया एम्ब्रियो IVFET technology, जो हम in vitro fertilization embryo transplant, जो आदमी में सरोगेट मदर के, तो उस तरह से लिया कि अब कोई जानवर 5 लीटर दूध देने वाली है, लेकिन उसके पेट से 35 लीटर 40 लीटर का एम्ब्रियो डाल करके हम 40 लीटर के बच्चे लेंगे।
जी, सरोगेट मदर का,
कभी जब मैं बोलता हूं कि गाय की फैक्ट्री लग जाएगी तो लोग मुझे कहते हैं, मुझसे तुलना करते हैं कि ऐसे युवराज से जिनको आलू का पता नहीं है उससे तुलना कर देते हैं। मैंने जबकि साफ-साफ कहा कि आज मैं अगर कह दूं कि आज टेक्नोलॉजी, मोदी की टेक्नोलॉजी में एक गाय जो अच्छे ब्रीड की है जिसका हम एम्ब्रियो लेना चाहते हैं, वो साल में 20-25 बच्चे देंगे, 30 बच्चे तक देंगे, तो लोग, गांव के लोग कहेंगे कि साहब एक ही बच्चा।
अरे नौ महीने में देखी बच्चा हो जी,
तो हम अब टेक्नोलॉजी को सहारा लेकर के एक तरफ अच्छे अच्छे जानवर जो हमारे देश में हैं वो डोनर के रूप में होंगे और सेरोगेट मदर जो कम दूध देने वाली होंगे पलेंगे।
और सरोगेट मदर के उनके उनके घर जी, उनके घर में बच्चे वो पलेंगे। बिल्कुल, जब बाहर वो निकलेंगे तो बहुत प्रोडक्टिविटी उनकी डिफरेंट होगी।
और ये टेक्नोलॉजी हाँ हाँ डिफरेंट होगी,
ये जेनेटिकल क्रांति है, रेवोल्यूशन है।
मल्टीपल चेंज होगा।
जी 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 जी,
दूसरे तरफ देश में अभी तक साठ सत्तर के दशक में आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, कृत्रिम गर्भाधान चला, लेकिन अभी तक देश में हम 30 प्रतिशत ही पहुंचे हैं।
चला। जी।
अब हमने लिया है, तय किया है कि 2024 तक 70 पर ले जाऊंगा, सीधे डबल से भी अधिक पर। उसके लिए दूसरी टेक्नोलॉजी अभी हम देश के 605 जिलों को लिया है, जहां 50 प्रतिशत से कम है जिन जिलों में, सारे जिलों 605 जिलों में 300 गांव को एडॉप्ट किया हूं। सरकार के पैसे से, केंद्र के पैसे से, राज्य सरकार, मिल्क यूनियन सब मिला करके अभी मैं सितंबर अगर मैं देखूं तो अभी तक 40,
तो 605 जिले तो पूरा देश ही कवर हो गया, क्योंकि लगभग लगभग 640 645 जिले में तो पूरा कंट्री कवर हो जाता है।
हाँ पूरा देश, तो 605 जिले को अभी हमने लिया है और उम्मीद है कि हम ये कृत्रिम गर्भाधान को बढ़ावा दे रहे हैं। दूसरे तरफ सॉर्टेड सैक सीमन, जो केवल बछिया ही पैदा होगी, तो अभी अमेरिका की टेक्नोलॉजी है, एक दो टेक दो कंपनी है, ये दोनों से हमने टाई अप किया है।
पैदा करेंगे।
पहले बारह सौ रुपये का था एबीएस कंपनी का, जो चीतले डेयरी पुणे के साथ है उसका, अब वो लगभग 500 पर आए हैं आने वाले दिनों में, उनसे भी बातचीत चल रही है। दूसरा तरफ हम इंडिजिनस भी तैयार कर रहे हैं। हमारे साइंटिस्ट पूरे दुनिया में धमाल करते हैं, केवल मोदी मोदी सरकार ने उन्हें अवसर दिया है और उम्मीद है कि हम इसे और सस्ता ले जाएंगे, जो किसानों के घर में केवल बछिया पैदा होगी, ऐसा माहौल क्रिएट करें।
बिल्कुल। एक और आ, कह सकते हैं कि चूँकि गाय को लेकर के, गाय की सुरक्षा को लेकर के, जो गौशालाएं हैं उनको लेकर के आप लोगों ने इतनी एग्रेसिव बातें की कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने जगह जगह गौशालाएं खोलनी शुरू कर दी। लेकिन बीच में एक ये भी बात निकल के आती है कि बहुत सारे ऐसे घुमंतु जानवर हैं जो जिनको लोग छोड़ देते हैं, उनकी कोई देखभाल नहीं करता, वो भी एक बड़ी समस्या है। उसको लेकर के आपका मंत्रालय क्या कर रहा है, क्योंकि सीधा आपके मंत्रालय से जुड़ी हुई बात है।
देखिए, ऐसे तो ये सब्जेक्ट राज्य सरकार का है, लेकिन मेरा भी दायित्व बनता है कि कुछ काम करें।
जी।
हम आईसीआर के साथ मिलकर के बरेली में पोल्ट्री पोल्ट्री का रिसर्च इंस्टीट्यूट है, कैरी बोलते हैं, आईवीआर केंचुआ पे काम करता, अर्थवर्म पे, उन दोनों मिलाकर के हम वो चल रहा है।
जी। जी।
मैं आपसे आग्रह करूंगा कि वहाँ के रिपोर्टर से आप जाके देखें। मैंने तय किया है, एक जानवर जो 300 केजी के घुमंत जानवर हैं ऊपर 300 साढ़े तीन सौ, उनको खिलाने में एक साल में लगभग चालीस हजार रुपये खर्च होते हैं।
खर्च होता है।
तो दस जानवर को अगर कोई पालेगा, दो एकड़ जमीन लीज पर लेगा, पचास हजार रुपये एकड़ लीज भी देगा, तो भी उस नौजवान को उसके साथ पोल्ट्री जोड़ा हूं, जीरो कॉस्ट पर अंडे का उत्पादन हो रहा है।
जी। बिल्कुल,
अब ये अगले साल मार्च तक जब इसके रिपोर्ट आएंगे तो हम एंड टू एंड सोल्यूशन करेंगे। हम गुजरात के अंदर एक राज्यसभा के सदस्य हैं, लालजी बरो, बद, लाल लाल सिंह भदौरिया, उनके साथ मिलकर के मरे हुए जानवरों को स्वच्छता भी हो, उसके समाधि लगाए, लेकिन टेक्निकल समाधि लगाए। उसमें इंग्रेडिएंट गोबर दिया, पोल्ट्री लीटर दिया, धान की भूसी दी और भी कई तत्व डाले और नमक दे करके समाधि लगाया। साहब बाईस हजार पच्चीस हजार का समाधि का कॉस्ट आया। मरे हुए जानवर की कीमत जो खाद आया, दस टन खाद आया, लाखों रुपए का आया।
ये बहुत अच्छी बात है। जिस तरीके से मुझे याद है कि साल 2002 की बात है, आ, मैं मथुरा में गया था तो सेंट्रल गोट रिसर्च इंस्टीट्यूट था, वहाँ उसके गेस्ट हाउस में मैं ठहरा भी था। मैंने पहली बार देखा कि कृषि मंत्रालय के अधीन था तब वो, अब मुझे नहीं पता है कि वो अधीन है।
अभी भी उन्हीं का दिया।
तो इस तरीके से जैसे सेंट्रल गोट रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इस तरीके से गायों के संवर्धन, उनके विकास के लिए, या और भी जानवर हैं कि भाई अच्छी अच्छी नस्ल की पैदा हो और समाज के लिए अवेलेबल हो, कि जब कोई यूज करना चाहता है तो, या कोई क्रॉस ब्रीड करना चाहता है। गांव में अभी ये बड़ी समस्या है कि अगर उनको क्रॉसिंग करानी है तो उनको बुल नहीं मिलता, वो कैसे जाएं, कैसे ढूंढें, क्या करें। इसके लिए गांव स्तर पर राज्य सरकार के साथ कोऑर्डिनेशन में कुछ प्रयास किए गए हैं।
देखिए, बिल्कुल सही आपने कहा। आज देश में लगभग आठ करोड़ किसान हैं जो जानवर पालते, बड़े जानवर, गाय भैंस, और लगभग पाँच पाँच करोड़ किसान गरीब हैं जो बकरी और भेड़ पालते और सुअर भी पालते।
पालते जी, पालते हैं।
हम अभी बकरी शोध संस्थान कृषि डिपार्टमेंट का आईसीआर में जितने 27 इंस्टीट्यूट हैं जो पहले कृषि डिपार्टमेंट के अंदर ही एनिमल हस्बेंड्री और फिशरी था, तो अभी भी उन्हीं के साथ है।
हैं, भर में था बिल्कुल जी,
तो मैंने बकरी शोध संस्थान के साथ जुड़ करके अब वहाँ फ्रोजन सीमेन जैसे कृत्रिम गर्भाधान हम कराते हैं गाय में, अब बकरियों का भी शुरू किया है। और मथुरा वेटनरी यूनिवर्सिटी, ये दो को मैंने टारगेट किया है कि ये अब पूरे देश में इसका फैलाव हो रहा है कि भेड़ का जो मेल ना रखना पड़े, बकरी का मेल ना रखना पड़े, बक नहीं रखना पड़े, और इसको अच्छे नस्ल का सीमेन उनको मिल सके, ये काम मैंने शुरू किया।
मिल सके। आपने बात की नीली क्रांति की, मछुआरों की, मछली से जुड़े जो काम हमारे यहाँ हो रहे हैं, क्योंकि कोस्टल एरिया में आए दिन देखने को मिलता है कि कोई तूफान आया, पचास मछुआरे गायब हैं, मर गए, तो उनको क्या टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कराई जा रही है, क्योंकि उनको भी तकनीक की बड़ी ज़रूरत है। इससे इससे जिस तरीके से माने कोस्टल बेल्ट हमारे देश में अवेलेबल है, बहुत लंबा बेल्ट है वो, पश्चिमी राज्यों में केरल से लेके कर्नाटक से लेके महाराष्ट्र से लेकर के तमिलनाडु से लेकर के, ये बहुत बड़ा कोस्टल बेल्ट है और वेस्ट बंगाल में भी वो आ जाता है। तो कोस्टल के विकास के लिए, मछुआरों के विकास के लिए और नीली क्रांति के तहत और क्या-क्या चीज़ें आप लोग कर रहे हैं?
देखिए, आप पहले ये समझना होगा कि हम मछली पालन एक भाग है समुद्र, एक भाग है गैर समुद्र।
और एक भाग है गैर समुद्र, जी।
तो जो जिसमें नदी, नाले, ऑक्सबो, रिजर्वायर और तालाब इधर आते, उधर समुद्र आता, एक ब्रैकिस वाटर होता जो समुद्र के छोर पर खारे पानी में हम झींगा की खेती करते।
करते हैं,
समुद्र आज बरसों से मछुआ जाते, लगभग दो लगभग मान के चलें कि दो तीन करोड़ लोग इससे जुड़े हुए हैं।
जुड़े हुए हैं,
एग्जैक्ट हम आपको दे देंगे आइडिया, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी को ला रहे हैं। आठ हजार किलोमीटर की लंबाई है और दो मिलियन स्क्वायर मील है।
लंबाई है,
ये हमारे क्षेत्र में है। अब बारह माइल नॉटिकल माइल तक राज्य का अधिकार है और उससे 200 माइल तक भारत सरकार के, उसके आगे इंटरनेशनल बॉर्डर है। लेकिन दुर्भाग्य है कि मछलियां अब कम है, उनको तकलीफ अब होती है, जाते हैं छोटी नाव लेकर के, मछलियां उतना पकड़ नहीं पाते। समुद्र के डीप में जाते तो फिर नेविगेशन जानकारी नहीं मिल पाता कि कोई तूफान तो नहीं आते, फिर भटक भी जाते, दूसरे देश में पकड़े जाते कानूनी तरह से। तो अब हम समग्र नीतियां बना रहे हैं और समग्र नीतियां अभी मैंने प्रधानमंत्री के सौजन्य से तमिलनाडु में जो आया था तूफान, अभी 300 करोड़ दिया हूं डीप सी भैसिल, जो उनकी आमदनी छह गुना आठ गुना बढ़ जाता है।
जी,
और सीड रेंचिंग, असल बीज लोगों ने डाला नहीं, मछली को मारने का काम किया, अब उस पर भी कानून बना रहे हैं। लेकिन दूसरे तरफ हम अब ये भी कर रहे हैं, दिया है केज कल्चर।
समुद्रों में केज डाल करके, जिससे मछुआरे को वो रिस्क लेना ना पड़े और आमदनी उतना हो जाए।
उसकी बढ़।
वो भी मैंने लगभग साढ़े तीन सौ केज जगह जगह डाला हूँ, उसका रिपोर्ट भी आ रहा है, आ जाएगा। तो एक तरफ केज कल्चर, पेन कल्चर, वो बहुत बड़ा सी वीड जिसमें प्रोटीन होता है समुद्रों में वीड, और उसको आदमी से लेके जानवर तक के प्रोटीन के काम में आते हैं। मैं उस पर भी काम
आपने एक अपनी बातचीत में बात कही कि एक्सपोर्ट में हम अभी उतना अपना पाँव नहीं बढ़ा पाए हैं, उतना विस्तार नहीं कर पाए हैं, क्योंकि मिल्क प्रोडक्ट भी एक्सपोर्ट का एक बहुत बड़ा जरिया बन सकता है, फिशरीज भी बन सकता है और एनिमल हस्बेंड्रीज में भी बहुत संभावना है।
नहीं, मैं नहीं, मैं नहीं, नहीं, मैं, मैं आपको क्षमा चाहता हूँ, केवल दूध में हम एक्सपोर्ट में नहीं बढ़ रहे हैं।
जी।
उसके कारण मैंने बताया कि हमारा ब्रीड इम्प्रूव हो जाएगा तो लागत मेरा, और ये मैं धीरे-धीरे अब उस ओर भी बढ़ रहा हूँ।
हो जाएगा तो फिर
लेकिन अभी हम सत्तर पचहत्तर हजार करोड़ का एक्सपोर्ट कर रहे हैं। लोग नहीं जानते हैं,
ये जानना बड़ा ज़रूरी है।
आपको नहीं भरोसा होगा कि पूछिए एक्सपोर्ट कौन करता है, एमएसएमई, एक्सपोर्ट कौन करता है, टेक्सटाइल। लेकिन आज मैं लगभग पचास हजार करोड़ का मछली एक्सपोर्ट कर रहा हूँ और दुनिया का दूसरा प्रोडक्शन वाला देश हूँ और छठे नंबर पर हम एक्सपोर्ट में भी मेरा नंबर है।
बहुत अच्छा बेंचमार्क है,
और हम मीट में सत्ताईस हजार करोड़ का किए हैं, बफेलो मीट में। अब हम उसके भी रेयरिंग के लिए ला रहे हैं और मैंने लक्ष्य भी रखा है कम से कम डेढ़ लाख करोड़ हम पाँच साल में उठा के ले जाएं सत्तर हजार से।
बहुत बहुत अच्छा आंकड़ा होगा और
हाँ, और अब दुनिया में एक क्रैप्स अब बड़े-बड़े होटलों में ही नहीं बल्कि दुनिया में मांग हो रहा।
मांग हो रहा है, बहुत ज़्यादा डिमांड है और अपने कोस्टल बेल्ट में बहुत अच्छे क्रैब्स पाए जाते हैं।
हाँ, हम, हम, हम उसके अब रेयरिंग का मॉडल भी खड़ा कर रहे हैं। हम एक तरफ डीप सी वेसिल को ला रहे हैं, दूसरे तरफ रिस्क कम हो केज कल्चर की ओर ध्यान दे रहे हैं, तीसरे तरफ लैंडिंग सेंटर बना रहे हैं जो समुद्र में पोस्ट हार्वेस्टिंग के लिए cold storage, ice कम, आइस फैक्ट्री, फिर उसको प्रोसेसिंग यूनिट, ये hatchery, nursery, end to end solution पर हम कोस्टल का भी जा रहे हैं। देश में लगभग बाईस लाख पहले था, अब हम दो लाख हेक्टर और बढ़े, चौबीस लाख हेक्टर पर आए हैं तालाब में, जिसकी प्रोडक्टिविटी जब हम आए थे सरकार में तो टू पॉइंट फाइव टन था प्रति हेक्टर।
अभी थ्री से कुछ ऊपर गए हैं, लेकिन मेरा लक्ष्य है छः मैट्रिक टन प्रति हेक्टर जाने का।
पर हेक्टेयर।
अब हम नए टेक्नोलॉजी का, क्यों जमीन घट रहा है, जम, जमीन अब हम अगर अभी चार टन तीन टन ले रहे हैं एक हेक्टर में, कई किसान दस टन भी ले रहे हैं, हमें वहां जाना है, लेकिन दस टन एक हेक्टर में ले रहे हैं।
जी, तो टेक्नोलॉजी बड़ी ज़रूरी है प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए,
अगर हम बायोफ्लॉक टेक्नोलॉजी को, आरएस टेक्नोलॉजी को, वही काम जो हम एक हेक्टर में लेते हैं वो दस हजार स्क्वायर फीट जमीन में लेंगे। हम वो भी काम कर रहे हैं।
आगे बढ़ेंगे।
टेक्नोलॉजी का सहारा केवल डेयरी के सेक्टर में नहीं ले रहे हैं, केवल भेड़ और बकरी के सेक्टर में नहीं ले रहे हैं, बल्कि नीली क्रांति में भी हम ले रहे हैं।
नीली क्रांति में एक और बहुत ही नेचुरल सवाल पैदा होता है, चूँकि रोज़गार पैदा करने का बहुत बड़ा साधन है आपका विभाग। हमारे प्रधानमंत्री ने एक नया मंत्रालय का ही गठन किया जब वो पहली बार सरकार में आए, प्रधानमंत्री बने, कौशल विकास मंत्रालय का। तो आपको नहीं लगता कि कौशल विकास और आपका मंत्रालय अगर एक ज्वाइंट टास्क फोर्स बनाए और लोगों को ट्रेन किया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है और नए नए बच्चे जब इससे जुड़ेंगे, और अभी तक इस पेशे में बहुत ऐसे लोग थे जो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, एक ट्रेडिशनल बिजनेस से आते थे, उनका परिवार जुड़ जाता था, खानदानी पेशा था, उसको आगे बढ़ाते थे, लेकिन इसको नहीं लगता कि इसकी जिल्द बदलने की ज़रूरत है पूरा?
बिल्कुल आपने सही कहा, और विभाग मोदी जी के नेतृत्व में उनका भी विजन वही है। अब समझिए कि अभी देश में जो रोजगार मिल रहे हैं वो सत्तर अस्सी परसेंट रोजगार पंद्रह हजार से नीचे के हैं। और मैं मॉडल ला रहा हूं घुमंत जानवर के द्वारा, चाहे तो कोई नौजवान करोड़ों कमा ले, दस लाख कमाए, बीस लाख कमाए, उसके क्षमता के ऊपर। नीली क्रांति में भी मैं रोजगार को ही नजर कर रहा हूं, प्रोसेसिंग को मैं, पोस्ट हार्वेस्टिंग को मैं भी रोजगार से जोड़ रहा हूं, क्योंकि पोस्ट हार्वेस्टिंग फिशरी सेक्टर में बड़ा महत्व रखता है। पोस्ट हार्वेस्टिंग डेयरी में भी रखता है कि आज जिस कंस्टिट्यूएंसी से मैं आता हूं बेगूसराय, वहां तो मोदी के सपनों को साकार करने में बड़ा योगदान है। वहां अभी बारह लाख लीटर लगभग दूध प्रतिदिन पैदा होता है।
बीच में आपको रोक रहा हूँ, बारह लाख लीटर और कोई जिला है जहाँ इतना दूध पैदा होता है?
देखिए, मैं पता करूंगा, होता होगा, मैं नकार नहीं सकूंगा, लेकिन मैं अब इस पर काम कर रहा हूं।
और पहले कितना, बेगूसराय की ही बात की जाए तो पहले आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी में कितना दूध पैदा होता था?
देखिए, इधर पाँच साल में स्वाभाविक है, जब प्रधानमंत्री ने टेक्नोलॉजी को सहारा लिया तो पूरे देश में उसका असर पड़ा, और वहां ज्यादा पड़ा जहां की इकोनॉमी पशुओं के साथ जुड़ा हुआ था। कृषि को हमने पशु के साथ जोड़ा। ये मान के चलें देश का जो प्रधानमंत्री का सपना है दुगना करना, वो केवल कृषि से नहीं होगा, हॉर्टिकल्चर भी होगा, लेकिन कृषि आधारित पशुधन ये सबसे बड़ा मॉडल है। और मैं उसी मॉडल को आने वाले दिन में, मैंने एक डेयरी है हडसन डेयरी तमिलनाडु में, उसने किसानों को हरा चारा उगवाया और पांच दुधारू जानवर को दे दिया। गन्ने से दुगना कीमत उस जमीन से किसान को तिगना आ गया।
मिली।
तो अब किसानों को भी जागरूक होना पड़ेगा।
ये बहुत अच्छा मॉडल है।
हाँ, क्योंकि अब हमारे पास अन्न का भंडार पूरा हो गया। हम अब एक्सपोर्टर बनना चाहते हैं, कॉस्ट गिराना चाहते हैं और एक्सपोर्टर बनना चाहते हैं और बन रहे हैं।
समय का अभाव है, चर्चाएं बहुत सी हो सकती हैं, लेकिन आपने देखा कि किस साफगोई से और कितना डीप नॉलेज अपने विभाग के बारे में रखते हैं गिरिराज सिंह जी। और उन्होंने राजनीति से लेकर के, एक्सपोर्ट इंपोर्ट से लेकर के, कौशल विकास से लेकर के, श्वेत क्रांति से लेकर के नीली क्रांति तक सभी मुद्दों पर बहुत ही गहराई से उन्होंने प्रकाश डाला और हस्तक्षेप में इन सारे मुद्दों पर उन्होंने चर्चा की, इसके लिए समय निकाला। गिरिराज जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नहीं, चलिए, आपको भी आपको भी कोटिशः धन्यवाद।
हस्तक्षेप में आज इतना ही। सहारा प्रणाम।